एच टी एम एल सीख लो, सी एस एस सीख लो, हो गया फ्रंट एंड। आप पी एच पी सीख लो, हो गया back end. Front end back end दोनों आता, आप तो फुल स्टैक डेवलपर बन गए। जिसको दोनों आता है उसको ही बोलते हैं फुल स्टैक। ऐसा थोड़ी है दस और दस बीस लैंग्वेज आई तो फुल स्टैक डेवलपर, किसने बोला? आप अगर H T M L C S S की जगह जावा स्क्रिप्ट सीख लेते हो, जे एस या एंगुलर सीख ले, जावा स्क्रिप्ट का ही पार्ट है एंगुलर। एंगुलर ये फ्रंट एंड के लिए यूज की जाती है, एंगुलर जेएस, इसको सीख लो, फ्रंट एंड आपका कवर। रिएक्ट सीख लो, फ्रंट एंड आपका कवर। बैक एंड के लिए नोड सीख लो, नोड जेएस, आपका दोनों, आप फुल स्टैक डेवलपर बन गए। आप बैक एंड के लिए जावा ले लो, इसको कट करके हो गया। वैसे भी जितनी भी programming लैंग्वेजेस हम पढ़ते हैं वो बैक एंड वाली ही होती है। बैक एंड ही C, C plus plus, Java, Python, ये सब बैक एंड programming है। लॉजिक, जैसे आपको एक वेबसाइट पे दिख रहा है एंटर your weight, दिख रहा है, दिखना अलग हो गया। आपने अपना वेट एंटर किया, एक बटन है कन्वर्ट, वेट को करेगा कन्वर्ट पाउंड में। बटन पे क्लिक किया और आपको पाउंड में दिखाई दिया, लेकिन कैसे हुआ ये दिखाई नहीं दिया आपको। वो बैकएंड है, वो लॉजिक है। आपने कुछ लॉजिक लगाया होगा, फॉर्मूला लगाया होगा, तो वो programming लैंग्वेजेस की मदद से ही हो सकता है फॉर्मूला। मुझे आपसे ये बोलना है, programming लैंग्वेज की मदद से फॉर्मूला, लॉजिक, ये सब programming लैंग्वेज। बाकी स्क्रिप्टिंग पार्ट, डिजाइन पार्ट अलग है। H T M L, hyper text markup language, generally programming language थोड़ी है ये, मार्कअप लैंग्वेज है, स्क्रिप्टिंग, ये आपको डिजाइन बनाने में मदद करेगी, कलर्स देने में, फॉन्ट का कैसा दिखना चाहिए, ये सब। किसी पे क्लिक करने पे कोई ऑपरेशन परफॉर्म होना चाहिए, फिर उसके लिए programming लैंग्वेज है। तो जरूरी है हमें programming लैंग्वेज की भी। कोई कोई वेबसाइट के लिए नहीं जरूरत पड़ती, बेसिक बेसिक जैसे आप बनाते हो, आपको ट्री की इंफॉर्मेशन स्टोर करानी है, ट्री की। आप क्या करोगे, एक ट्री बना दोगे और उसके बारे में लिख दोगे और लिख दोगे और भी ट्री इसके और डिटेल में चाहिए तो क्लिक करो, क्लिक करोगे आगे का पेज ओपन होगा, उसमें भी आपने बताया हुआ इंफॉर्मेशन। बस स्टैटिक वेबसाइट है, आप बिना programming लैंग्वेज के बना सकते हो, उसमें कुछ सिर्फ दिखेगा, लेकिन वो यूजर हमेशा यूज नहीं करेगा, बोर हो जाएगा। क्यों बोर हो जाएगा? क्योंकि स्टैटिक वेबसाइट्स को आप ज्यादा देर तक नहीं देखते, बार बार नहीं यूज करता कोई। ट्री की इंफॉर्मेशन दिन में दस बार पढ़ोगे क्या आप? हाँ, लेकिन आप फेसबुक दिन में दस बार चलाओगे, ऐसा हो सकता है, क्योंकि वो डायनामिक वेबसाइट है। वेबसाइट एक ही है, लेकिन डेटा के हिसाब से वो बदलती है अपने आप को, इसको डायनामिक बोलते हैं। जैसा डेटा, हाँ पेज एक ही है, लॉगिन का पेज, मैंने लॉगिन कर लिया तो मुझे मेरे जैसा दिखेगा। आपने वही पेज पे मेरे ही मोबाइल पे आपने लॉगिन किया तो आपको आपके जैसा दिखेगा। आपने पहली बार अकाउंट बनाया, आपने आ, किसी आपके दोस्त को रिक्वेस्ट भेजी, उसी को मैंने भी भेजी, तो मुझे भी वही दिखेगा जो आपको दिख रहा है। आपने जो एक्टिविटी की उसके फोटो को लाइक किया, मैंने भी लाइक किया, तो सेम चलेगा दोनों का फेसबुक। ऐसा लगेगा अरे ये दोनों का सेम है।
सेम नहीं है, हमारी एक्टिविटीज सेम होने की वजह से वो वेबसाइट सेम दिखा रही है। तो याद रखना ये डायनामिक वेबसाइट है, यूजर के हिसाब से चलती है, इसीलिए डायनामिक वेबसाइट्स अगर बनानी है तो आपको लैंग्वेजेस की जरूरत पड़ेगी। फिर कैसे करोगे? तो स्टैटिक वेबसाइट तो ठीक है, मैं समझ सकता हूं कि आप बना सकते हो, लेकिन डायनामिक वेबसाइट पे आपको काम करना है। अमेजॉन वगैरह डायनामिक है, आपको मालूम है किसी प्रोडक्ट को आप देख रहे हो, खाली उस जगह पे रुके भी रहोगे ना तो काउंट करता है कितनी सेकंड तक आप उस जगह पे रुके हो उस प्रोडक्ट के ऊपर। आपने क्लिक किया वो स्टोर कर लेता है वन क्लिक, फिर बैक आ गए, फिर क्लिक किया दो दिन के बाद वो स्टोर करके रखता है, दो क्लिक भी किया और तीस सेकंड भी रहा, मतलब इसको ये पसंद है, रुको अभी ये इंस्टा पे जाएगा उधर भी इसको दिखाऊंगा, हो सकता है शायद ये खरीद ले, क्योंकि वो पूरा लॉगिन एक ही है मोबाइल आपका, वो आपको वहां दिखा देगा। हाँ, इंस्टा पे दिखाएगा तो फेसबुक उससे पैसा भी लेगा, मतलब जो कंपनी है फेसबुक वो बोलेगी हम अपने यहाँ प्लेटफॉर्म पे दिखाएंगे आपके इस शूज को जो यूजर आपके उस पे जाके देख रहा था, लेकिन आपको मुझे एक दो रुपए देना पड़ेगा, जो भी उनका फीस होगा, मार्केटिंग कर रहा है। तो फेसबुक जो पैसे कमा रहा है वो यहां से कमा रहा है, मार्केटिंग से। तो जितनी भी एड्स आपको आ रही है, किसी की भी कुछ भी दिखाई दे रही है, वो वहां से कमा रहा है। यूट्यूब भी एड से ही कमा रहा है, आप देखो ना सारे, कौन एड से नहीं कमा रहा। आप बोलोगे व्हाट्सएप, व्हाट्सएप फिर एड से नहीं, क्योंकि दूसरी चीजें है ना, तो यहाँ टेंशन नहीं है फिर। तो ये सब ऐसे, अभी इंस्टा पे कितनी एड्स आती है आप देखोगे तो तीन चार बार आप स्टोरी पे जाओगे, चेंज करोगे तो फिर इंग्लिश स्पीकिंग की एड या पता नहीं कौन कौन सी एड आती है, जो कभी सर्च नहीं की वो भी आ जाती है, क्योंकि वो एरिया वाइज सेलेक्ट कर देते हैं, इतने एरिया में दिखाओ सबको। तो जरूरी नहीं सारी सर्च की हुई एड्स ही आएंगी, कुछ एड्स ऐसी भी होती हैं जो आपको अब जो एरिया वाइज काम करता है। अब अमेजॉन बड़ी कंपनी है, एरिया वाइज की कोई जरूरत नहीं, कहीं भी दिखाओ सबके काम का है, ऐसा है वो, ये चीज है। तो ये देखो अभी यहाँ पे मैंने ये आपको बताया, वाइल लूप के भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, जब आगे जरूरत होगी तो वाइल लूप यूज करूंगा। अ, जैसे कि मैं आपको एक बात और बताता हूँ, एक सिंपल वाइल लूप का एग्जाम्पल दिखाता हूँ, थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड है। देखो इसको कमेंट दे दूं, एक दो तीन स्टार, तीन बार सिंगल कोट लगा दिया यहाँ पे भी। इसके बाद सबसे पहले मैं क्या करता हूं, एक ना लिस्ट बना रहा हूं एल वन या फिर के वन, और इसमें रख देता हूं eleven, twenty two, thirty three, forty four, fifty five, sixty six. अब आप बोलोगे क्या इसको वाइल लूप की मदद से चलाया जा सकता है? हाँ, देखो कैसे चलाता हूं। मुझे बताओ length of K one, length नाम का फंक्शन तो है ही, और इसके अंदर स्टोर करा दो के वन की जो लेंथ होगी, एल नाम की मेमोरी में करवा दिया, आ गया होगा लेंथ। कितनी लेंथ है? सिक्स होगी, हाँ एल में सिक्स आ गया।
और एक मेमोरी बनाता हूं एक्स नाम की, उसमें जीरो रखता हूं और लिखता हूं जब तक, क्या जब तक एक्स छोटा है किससे, एल से, तब तक क्या करें, अब यहां लिखना पड़ेगा, तब तक प्रिंट कराओ किसको, एक्स को। एक्स को कराओगे पहले जीरो प्रिंट होगा, फिर वन होगा, फिर टू होगा, फिर थ्री होगा, ऐसे करके प्रिंट होगा। ये देखो, अगर आप C C plus plus language जानते हो तो वहां पे एरे हुआ करता था, यहाँ पे इसको लिस्ट बोलते हैं डायरेक्ट। मतलब इसका ये मतलब है के वन एक मेमोरी है जो पॉइंट कर रहा है किसको, एक लिस्ट को, मतलब एरे को। Eleven, twenty two, thirty three, forty four, fifty five, sixty six, ऐसे। ये जीरो नंबर का, ये वन का, ये टू का, ये थ्री का, ये फोर का, ये फाइव का। अगर आपने लिखा होता के वन ऑफ जीरो को प्रिंट करा दो तो जानते हो क्या प्रिंट होता, इलेवन। के वन ऑफ टू को प्रिंट करा, वन को प्रिंट करा दो, क्या प्रिंट होता जानते हो, ट्वेंटी टू। ऐसे करके आप सबको प्रिंट भी करा सकते हो। आ, मैं अभी वो नहीं करा रहा हूं, खाली बोल रहा था आपसे। अभी इस प्रोग्राम को रन करूं तो क्या प्रिंट होगा, कोई बता सकता है? सबसे पहले एक्स में कितना है, जीरो। यहाँ छोटा सा जीरो लिखता हूं। क्या जीरो छोटा है किससे, सिक्स से। एल में तो सिक्स है, अभी आप लोगों ने बोला हाँ जीरो तो छोटा है। अंदर आएंगे प्रिंट कर दो, एक्स कितना है, जीरो ही है, जीरो प्रिंट हुआ। Zero plus one one, x की नई वैल्यू वन हो चुकी है। क्या वन भी छोटा है सिक्स से? हाँ, तो उसको प्रिंट कर दो वन को, zero one two three four five, ये प्रिंट होगा ना। आप यहां नोटिस करो इसको, ये चीज यही है, ये चीज यही है, तो क्या मैं ब्रैकेट लगा दूं? सबको लगा दिया। क्या इसके पहले के वन लिख दूं? लिख दिया। हाँ, तो फिर इसके यहां जो के आपने एक्स लिखा कहाँ गया, एक्स जो है यही जीरो था ना, तो ब्रैकेट लगा दूं? हाँ लगा दिया। हाँ के वन लिख दूं? हाँ लिख दिया। अब रन करते हैं, अब देखते हैं क्या होता है। एफ फाइव दबाने से रन होता है ना। हाँ ये तो सारे <clears throat> list के कंटेंट प्रिंट हो गए। हाँ मतलब लिस्ट को आप वाइल लूप की मदद से भी प्रिंट करा सकते हो, जरूरी नहीं है फॉर लूप ही चलता है। वाइल लूप आपके सामने करके दिखाया। आप बोलोगे क्या और भी छोटा इसको किया जा सकता है, मैं और छोटा कर रहा हूं प्रोग्राम। आप बोलोगे कि अरे हाँ, डायरेक्ट यहां पे लिखता हूं अंदर क्या होता है, डायरेक्ट लिखा होता आपको समझता नहीं, इसलिए पूरा अच्छे से उसको मैंने एक्सपांड किया। अब धीरे धीरे मर्ज करने जा रहा हूं। अब मैं यहां लिखता हूं एल की जगह लेंथ ऑफ क्या, के वन, डायरेक्ट एल बनाऊंगा ही नहीं, ये लाइन लिखूंगा ही नहीं। ये लो, ये तो और छोटा हो गया बस।
पहली बार आप देखोगे तो नहीं समझेगा अरे ये क्या है, मतलब ये x कितना है, जीरो है, और आपने लिखा जीरो छोटा है क्या लेंथ ऑफ के वन से, लेंथ ऑफ के वन मतलब सिक्स से, हाँ छोटा है। फिर के वन ऑफ जीरो को प्रिंट करो, के वन ऑफ जीरो पे क्या है इलेवन, यही फिर x बढ़ के वन होगा। फिर के वन ऑफ वन को प्रिंट करो, ऐसे करके चलने वाला है ये। तो ये चीज मैंने लिखी हुई है इतने डिटेल में। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, लेकिन अगर आपको समझा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मुझे नहीं लगता इससे ज्यादा जनरली कॉम्प्लिकेटेड होता है कुछ, इसी लेवल का लगभग सब होता है। तो ये समझ गया तो बहुत बड़ी बात है। अभी एक ने पूछा है कि swapping of two number, swapping क्या होता है। देखो मैं बताता हूँ, अभी मैंने ये इस पे पढ़ा। जनरली आपके पास एक ग्लास है, एक दूसरा ग्लास है, एक ग्लास का नाम ए है, एक ग्लास का नाम बी है। मैं आपसे ये बोल रहा हूं, एक ग्लास में ऑरेंज जूस रखा हुआ है तो ऑरेंज कलर का होगा, ऐसे बोल देता हूं, और इसमें कोई और जूस है, जैसे मैंगो जूस है, वो भी लगभग ऐसा ही होगा, लेकिन उसको मैं ऐसा कर लेता हूं, ठीक है। मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि ऑरेंज जूस को बी नाम के ग्लास में रखना है और मैंगो जूस को ए नाम के ग्लास में रखना, उल्टा करना है। आपके दिमाग में आया अरे ऐसा करने के लिए तो मुझे तीसरे ग्लास की जरूरत पड़ेगी, तब मैं कर पाऊंगा ऐसा। मतलब अगर आपने इस मेमोरी में फाइव रखा है, इसमें सिक्स रखा है, आपको स्वैपिंग अगर करनी है दो नंबर्स के बीच में, तो एक तीसरे मेमोरी की भी तो जरूरत है। तो आप लिखोगे ना, सी नाम के मेमोरी में ए को रख दो। हमेशा याद रखना राइट साइड वाला कंटेंट ही लेफ्ट में कॉपी होता है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि लेफ्ट वाला राइट में चला गया, ऐसा कभी नहीं हुआ आज तक। तो इसके लिए याद रखो कि राइट साइड का कंटेंट लेफ्ट में जाएगा। राइट में क्या है, ए में पढ़ लो फाइव है, कहाँ जा रहा है, सी में, मतलब आपने यहाँ संभाल के रख दिया। अब आप ए में रखवा सकते हो किसको, बी को, तो बी चला जाएगा ए में, मतलब यहाँ सिक्स आ गया। और बाद में बी में रखवा सकते हो जो भी सी में होगा, सी में क्या है, फाइव है, हो गया स्वैपिंग। प्रिंट करा दो किसको, ए और बी को, अपने आप आपको प्रूफ मिल जाएगा। यही है स्वैपिंग ऑफ टू नंबर्स का प्रोग्राम। आप जनरल प्रोग्राम बना के फट जल्दी से दिखा देता हूं। एक दो तीन कमेंट दे दिया, एक दो तीन कमेंट दे दिया यहाँ पे। आ, यहाँ पे क्या करूं, हाँ इनपुट ले लेता हूँ, यूजर को बोलता हूँ आप नंबर एंटर करो, एक्स में उसको रखवाएंगे, एंटर फर्स्ट नंबर। अब दो नंबर एंटर करवाने पड़ेंगे, स्वैपिंग करनी है तो एक नंबर की स्वैपिंग कैसे करोगे?
दो नंबर चाहिए ना, स्वैप मतलब ये यहाँ वो वहाँ, इसीलिए यहाँ पे मैंने ऐसा लिखा है y इक्वल टू इनपुट। हाँ, लेकिन आप बोलोगे इंट नाम का फंक्शन भी बनाओ, और यहाँ पे इंट नाम का फंक्शन भी बना देता हूँ। क्यों? क्योंकि इंट में कन्वर्ट करा के ही एक्स में रखो, नहीं तो स्ट्रिंग टाइप का डेटा जनरली माना जाता है जो भी कीबोर्ड से आप एंटर करते हो इसके लिए। तो चलो मैंने ये भी कर दिया। हाँ, अभी मैं बोलता हूँ कि एक्स और वाई में कंटेंट रखा है, मैं बोल देता हूँ जेड में रखवा दो एक्स को कुछ देर के लिए संभाल के, संभाल के रखवाना है तो टी में रखाओ, टेम्पररी मेमोरी में आपने बनाई है, इसका नाम टी रख दो, टेम्प रख दो क्या उससे अच्छा रख दो। एक्स को संभाल के टेम्प में रख दिया, अब एक्स में कुछ भी रखो, नहीं वाई को रखो, हाँ लेकिन वाई में क्या रखो, टेम्प, बस बात खत्म। प्रिंट करा दो वापिस से एक्स और वाई को, अभी पता चल जाएगा। प्रिंट एक्स कॉमा वाई। हाँ लेकिन स्वैपिंग करने से पहले भी एक्स और वाई को प्रिंट करा के देख लो ना क्या है उसमें। अभी रन करते हैं इसको, आपके सामने है। एफ फाइव दबाया, इंटर फर्स्ट नंबर फाइव, दूसरा नंबर सेवन, तो पहले फाइव सेवन का सेवन फाइव हुआ कि नहीं? लेकिन अगर ऐसा दिखता तो अच्छा लगता। कैसा? डबल कोट्स लगाया, x equal to x, double quotes लगाया, y इक्वल टू, अभी देखते हैं कैसा दिखता है, रुको रन कर रहा हूं, अभी आपको पता चल, अरे कॉमा नहीं दिया क्या मैंने बीच में? हाँ यहाँ कॉमा आएगा, कॉमा दो अलग अलग है ना वर्ड, ये स्ट्रिंग टाइप का डेटा है, ये इतना, ये देखो इतना, और ये इंट टाइप का, तो दोनों के बीच में कॉमा आना चाहिए। ये स्ट्रिंग टाइप का है, हाँ, और कॉमा, बस। एंटर फर्स्ट नंबर थर्टी फोर, दूसरा ट्वेल्व, हाँ x equal to thirty four, y equal to twelve, हाँ नीचे भी वही कर दो ना फिर, कहाँ पे नीचे, यहाँ पे नीचे, x equal to comma, comma से स्पेस आ जाता है इसलिए स्पेस दिख रहा है आप लोगों को, y equal to comma, space नहीं चाहिए क्या, तो लिख दो सेपरेटर की वैल्यू, एक मेमोरी होती है मैंने बताया था उस दिन सेपरेटर नाम की, उसकी वैल्यू नल कर दो बस। यहां पे भी कॉमा करके लिख दो सेपरेटर की वैल्यू नल कर दो बस। अभी रन करते हैं, देखते हैं कैसा दिखता है। हाँ लेकिन एक लाइन और दिख गई होती आफ्टर स्वैपिंग तो अच्छा लगता। देखो कितना मैंने इसको इंप्रूव किया प्रोग्राम को। पहला नंबर है फोर्टी, दूसरा नंबर है twenty, x equal to forty, y equal to twenty, after swapping x equal to twenty, y equal to forty. आपको बीच में स्पेस भी देना है तो कहाँ स्पेस देना पड़ेगा आपको भी पता है, वहां दे दो। तो इस तरीके के प्रोग्राम्स किए जा सकते हैं।
बहुत आसानी से। आप क्या प्रिंट करा रहे हो, x equal to as it is, इसीलिए वो दिखा, और x के अंदर क्या रखा है वो दिखा, दोनों दिखा। और y, हाँ बीच में स्पेस चाहिए क्या x और इसके बीच में, तो यहाँ पे रुको, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, उसके बाद यहाँ पे भी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस स्पेस दिया मैंने। फिर से रन करता हूँ, फिफ्टी और टेन, यहाँ पे दस स्पेस आ गया होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। हाँ आपको जैसा चाहिए वो आप तय करो, दिखाना कैसे है। डायरेक्ट एक्स कॉमा वाई लिख रहा था तो भी हो रहा था, ऐसा लिख रहा हूं तो भी हो रहा है। आप तय करो आपको कैसे दिखना चाहिए। ये तो डिजाइन वाली चीज हो गई, लॉजिक का पार्ट नहीं। लॉजिक अगर देखा जाए ना इस प्रोग्राम में कितना है, इतना है, आपको भी पता है। ये स्वैपिंग ओरिजिनल ये करवा रहा है, यहां तो आप टाइम पास कर रहे थे ये लाइन में, ये लॉजिक का पार्ट ही नहीं है, ये ये लैंग्वेज का पार्ट है, आपको लैंग्वेज आनी चाहिए। लॉजिक तो ये है, हर programming लैंग्वेज में इसको यूज करना पड़ेगा, तो लॉजिक ही मेन है हमारे लिए। ठीक है, तो आज इतना ही होगा, बाकी हम लोग अपने अगले लेक्चर अगले वीक में देखेंगे। अगले वीक में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर करने वाला हूँ, जैसे लिस्ट, टपल, सेट, डिक्शनरी, उसके ऊपर इंटरव्यूज में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो वो सबसे मेन पार्ट है Python का। टेम्प का मतलब क्या है, एक ने पूछा। टेम्प एक मेमोरी का नाम है, आप इस मेमोरी का नाम टी रख सकते हो अगर आपको चाहिए तो, इससे कोई इशू नहीं है, वो तो मेमोरी का नाम है। एक्स रखो या आपके खुद का रखो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसा।